वो पॉलिग्राफ टेस्ट करे मम्ता बैनर जी का और पुलिस कमिशनर का क्योंकि सत्य को दवाय नहीं जा सकता है आज ये मांग करी जाएगी कि अगर मुख्यमंत्री का ये चरित्र है तो चाहे वो पुलिस कमिशनर हो चाहे वो मम्ता बैनर जी हो और ऐसा क्यों कहा जा रहा है हमने देखा किस तरह से आरजी कर मेडिकल कॉलेज में जिस तरह से एक जगंदे अपराज होता है हमारी बेहन उनके साथ उनकी हत्या कर दी जाती है और बलतकार होता है ममता बैनर जी बिलकुल स्पश्टता से एक स्टैंड लेती है कि वो आरोपियों के साथ खड़ी रहेंगी उनको संरक्षन देंगे आज जब ममता बैनर जी ताना शाह निर्ममता बैनर जी विफल रही कि कानून विवस्था मजबूत रहे हमारी बेहन हमारी माताएं सुरक्षित रहे वो विफल रही तो ये बीड़ा अगर किसी ने उठाया तो हमारे जो छात्र हैं जो युवा हैं और रादितिक शेत्र में भारती जन्ता पार्टी ने दिखाया कि एक विपक्ष की सकरात्मक भूमिका क्या होती है उसकी ताकत क्या होती हम सब जानते हैं कि इससे पहले भी जो कि उनका संविधानिक अधिकार है कि प्रदर्चन करें तो लूगी भाईनी जो घुस पैठी है जिनका धर्म देखके टीमसी का उनको सदस्य माना जाता है पुलिस जो है वो मूग दर्शक बनी रहती है चुप्पी साथ देती है और जहां हमारे डॉक्टर युवा साथ ही सारे चात्र प्रदर्शन कर रहे थे उस पूरे मंच को ध्वस्त कर दिया गया हाता पाई की गई और अब हम जो देख रहे हैं वो ही कार रहे नबन्या अभ्यान जो है वहां क्या हो रहा है वहां फिर से पुलिस मुश्टेदी से खड़ी है वोटर कैनन डंडे चलाना बलकि बड़े बड़े कंटेनर लाए गए हैं कंटेनर और डंडे वोटर कैनन जैसे ये आरोपी हैं इन्होंने दुशकर्म किया है यह है ताना शाम ममता बैनर जी की आखे हैं जिन आखों में एक जगन्द अपरादी के लिए प्यार है लेकिन जो चात्र हैं जो डॉक्टर हैं उनके लिए सक्त करवाई करने के लिए पुलिस को खड़ा करा देती हैं यह चिंता जनक है और मैं इस प्रतम बिंदू में आज एक बाच पश्च कर दू ताना शाम ममता बैनर जी और साथ में वो पुलिस कमिशनर जिन्हों ने इसको आत्मा हत्या बताया था और उसके बाद सर्वोत ड्याले और कलकत्ता उच ड्याले से फटकार लगी आज ये मांग करी जाएगी कि अगर मुख्यमंत्री का ये चरित्र है तो चाहे वो पुलिस कमिशनर हो चाहे वो ममता बैनर जी हो पहले तो इन्हें तुरंत इस्तीफा देना चाहिए जिससे कि एक निश्पक जांच हो सके दूसरी बात सत्य को बहार आना चाहिए इसलिए जाज एजिंसी सीबिया जाज कर रही है वो पॉलिग्राफ टेस्ट करे ममता बैनर जी का और पुलिस कमिशनर का क्योंकि सत्य को दवाय नहीं जा सकता है और सबसे बड़ी बात ये है कि जब तक ये लोग अपने पदों पे बने हैं और छात्रों को कुचले का काम कर रहे हैं ये संविदान को तारतार कर रहे हैं इसको सहा नहीं जाएगा पुर जोर तरीके से ये बात उठाई जाएगी जैसे आज इस मंच से उठाई गई है और आगे भी जब तक कि जो मृतक पीड़ता है हमारी बहन उसके परिवार को परिश के मंच से चात्रों के साथ डॉक्टरों के साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़े रहेंगे